अवैध हथियार और हथियार तस्कर के खिलाफ bhagalpur पुलिस लगातार कार्रवाई कर रही है। पुलिस को लगातार सफलता भी मिल रही है। bhagalpur पुलिस ने नाथनगर के मधुसूदनपुर थाना क्षेत्र में छापेमारी कर भारी मात्रा में हथियार और कारतूस के साथ 3 तस्कर को गिरफ्तार किया है। सिटी एसपी मिस्टर राज के नेतृत्व में हथियार तस्कर राजा बाबू, निखिल रंजन और मणिकांत चौधरी के घर छापेमारी कर पुलिस ने 2 बंदूक, 1 राइफल, 3 देसी कट्टा, 2 पिस्टल के साथ 182 जिंदा कारतूस बरामद किया। गिरफ्तार हथियार तस्कर से पुलिस पूछताछ कर रही है।
bhagalpur पुलिस के द्वारा अपराध और अपराधियों पे लगातार कार्रवाई हो रही है और कहीं भी जब अपराधियों के द्वारा कार्रवाई कोई भी घटना कारित की जाती है तो उसमें हथियार की एक बहुत बड़ी भूमिका होती है। और इसी परिप्रेक्ष्य में bhagalpur पुलिस के द्वारा पिछले एक सप्ताह से लगातार हथियार बरामदगी और इसके जो तस्कर हैं अथवा इसको बनाने वाले हैं या इसका ट्रांसपोर्ट करने वाले हैं या इसका इस्तेमाल करने वाले हैं, सभी लोगों के विरुद्ध एक अभियान छेड़ा गया है। और जिसमें लगातार ये जो अभी मैं आप लोगों को ब्रीफ कर रहा हूँ तो ये पिछले एक सप्ताह में तीसरी बार हम लोग इसी विषय पर मिल रहे हैं। और कल इसमें एक बड़ी कार्रवाई हुई है, जिसमें कि जो कार्रवाई हुई है सिटी एसपी साहब हैं श्री राज, उनके नेतृत्व में एएसपी प्रोबेशनर श्री अभिनव और अजय कुमार चौधरी जो डीएसपी सिटी हैं, एसएचओ मधुसूदनपुर सफदर अली और sub inspector Sushil Raj, inspector Ranjit Kumar Rajak जो हमारे डीआई प्रभारी हैं, और sub inspector Rahul, sub inspector Rakesh, sub inspector Adarsh Nandan Kundan और probationer sub inspector Dhananjay, constable Bachchan, Abhimanyu और रजनीश, इन लोगों की एक टीम ने पिछले 24 घंटे में लगातार इसको काम किया है। और इसमें 3 महत्वपूर्ण व्यक्तियों की गिरफ्तारी हुई है, जिसमें एक मणिकांत है जो कि आर्मी से रिटायर्ड है, और एक निखिल रंजन है और जो कि रामपुर खुर्द का रहने वाला है, पुरानी सराय का रहने वाला है, और राजा बाबू जो कि रामपुर खुर्द का रहने वाला है। और इन लोगों के पास से कुल 9 हथियार, विभिन्न स्पेसिफिकेशन के 9 हथियार मिले हैं, जिसमें 3 कट्टा है और 2 पिस्टल है, 2 बंदूक है, 1 राइफल है और 1 एयर गन है। और कुल 172 विभिन्न स्पेसिफिकेशन के कारतूसों की बरामदगी हुई है और इसके साथ कुछ छोटे मोटे हथियार साफ करने के उपकरण भी बरामद हुए हैं। और यह अभियान पिछले 24 घंटे से चल रहा था और इसमें bhagalpur पुलिस के द्वारा एक बहुत बड़ी सफलता अर्जित की गई है। और जो मैं पिछले एक सप्ताह से इस अभियान के बारे में बात कर रहा हूँ, तो पिछले एक सप्ताह में कुल 10 तस्करों की गिरफ्तारी की गई है, 23 विभिन्न प्रकार के हथियारों की बरामदगी की गई है और 362 कारतूस की बरामदगी की गई है। तो bhagalpur पुलिस के द्वारा हथियार और हथियार की तस्करी करने वालों के खिलाफ एक बड़ा अभियान छेड़ा गया है और इसमें लगातार इसमें सफलता भी अर्जित की जा रही है। इसके साथ ही साथ जो मादक पदार्थ होता है वह भी एक अपराध करने का एक बड़ा कारक होता है, उसके खिलाफ भी bhagalpur पुलिस के द्वारा लगातार अभियान चलाया जा रहा है। उसमें कल 50 ग्राम ब्राउन शुगर के साथ स्टेशन चौक के पास एक अंकित नाम का जो युवक है, जो कि बूढ़ानाथ मंदिर के आसपास का रहने वाला है, उसकी गिरफ्तारी हुई है और उससे भी हमारी टीम पूछताछ कर रही है ताकि हम लोग ये पता लगा सकें कि जो वो मादक पदार्थ ब्राउन शुगर लाया था वो कहाँ से लाया था और किनके किनके द्वारा उसको सहयोग दिया गया है। तो इस दोनों चीज़ों पे हमारी टीम अभी भी काम कर रही है और भविष्य में इसमें और भी गिरफ्तारी और सफलता मिलने की उम्मीद है।
आज कितने लोग की गिरफ्तारी हुई है जो हथियार?
कुल 3 लोगों की गिरफ्तारी हुई है। मधुसूदनपुर थाना अंतर्गत क्षेत्र से तीनों की गिरफ्तारी हुई है।
इनका कोई हिस्ट्री भी है आपराधिक?
इसमें जो राजा है वो एक पूर्व में एक कांड में जेल गया हुआ है। बाकी लोगों का भी जो आपराधिक इतिहास है उसके बारे में विभिन्न थानों से हम लोग संपर्क कर रहे हैं। आसपास के जो जिले हैं बांका, खगड़िया, वहाँ की पुलिस से भी संपर्क है कि इन लोगों के खिलाफ कोई अन्य मामले तो वहाँ नहीं दर्ज है।
bhagalpur में केंद्र सरकार के प्रोजेक्ट के तहत वर्तमान में विक्रमशिला सेतु की समानांतर बन रहे 4 लेन पुल का केंद्रीय राज्य मंत्री अश्विनी चौबे ने निरीक्षण किया। उन्होंने कार्यों की प्रगति को देखा और उसमें तेजी लाने के आदेश दिए। पुल को 2027 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इस दिशा में उन्होंने मजबूती से काम करने का निर्देश अधिकारियों को दिया। मंत्री अश्विनी चौबे ने निरीक्षण कर कहा कि पहले का जो पुल है वो काफी छोटा है। उस समय भी हमने उसका विरोध किया था कि चौड़ाई ज्यादा होनी चाहिए, सड़क दुर्घटना होगी, लेकिन चौड़ाई नहीं बढ़ाई गई। इसके बाद लगातार दुर्घटना होती है। नए 4 लेन पुल में दुर्घटना काफी कम होगी। 2015 में हमने गडकरी जी को यह प्रस्ताव दिया था, अब जाकर यह काम हो रहा है। यह सौभाग्य है। इसमें डॉल्फिन सेंचुरी क्षेत्र को लेकर परेशानियां थी। पर्यावरण विभाग से हमने परमिशन देकर काम कराया। अब इस क्षेत्र में भी काम शुरू हो गया है। वर्ष 2027 तक इसे पूरा कर लिया जाएगा। बता दें, एसपी सिंगला कंस्ट्रक्शन कंपनी को 4.7 किलोमीटर लंबे 4 लेन पुल के निर्माण का ठेका मिला है। 4 लेन पुल का निर्माण 1000 करोड़ की लागत से किया जा रहा है। इसके निर्माण होने से पूर्वांचल और सीमांचल के लोगों को काफी सहूलियत होगी। पूर्व में लालू यादव के कार्यकाल में निर्माण कराए गए विक्रमशिला सेतु में अमूमन जाम की समस्या बनी रहती है, जिसको लेकर केंद्र ने लोगों की सुविधा के लिए यह पुल की घोषणा की थी।
सेतु बन रहा है विक्रमशिला के समानांतर, निरीक्षण करना।
ये बहुत ही, जिस समय ये विक्रमशिला पुल बना था उस समय मैंने यहाँ, उस समय मैं यहाँ विधानसभा का विधायक हुआ करता था bhagalpur से, मैंने उस समय भी विरोध किया था इतने कम चौड़े पुल में घटनाएं घटेंगी, और लगातार जब से बना है तब से घटनाएं घट रही थी। सौभाग्य की बात है कि हमारी केंद्र में सरकार बनी और प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदी जी के नेतृत्व में, उनके मार्गदर्शन में हमारे श्री गडकरी जी ने जो काफ़ी साइंटिफिक ढंग से इसके बारे में बहुत विश्लेषण हुआ। 2015 में ही 14-15 में हमने ये प्रस्ताव दिया था कि कहलगांव ये bhagalpur में एक पैरेलल होना चाहिए और वो भी एनएच जो होता है ये 6 लेन बनना चाहिए, ताकि 6 लेन बनेगा तो हमारा उधर नौगछिया साइड इधर का हम एनएच को कवर कर पाएंगे। तो उसी हिसाब से लगभग ये 150
ये 4 लेन का 150।
4 लेन का ये प्रस्ताव जो है वो बन रहा है। इसमें जो परेशानियां थी, ये जो आपका डॉल्फिन का उसको लेकर के काम रुका हुआ था, तो मैंने 6 महीना पहले अपने पर्यावरण मंत्रालय से डॉल्फिन के और उन सब चीज़ों को देखते हुए उसके लिए कुछ इनको मतलब क्या करना है क्या नहीं करना है, तो दिशा निर्देश दे करके और उसकी परमिशन दे दी गई है।
दिशा निर्देश।
इसलिए काम शुरू हो गया है। मुझे विश्वास है कि 27 तक ये काम हो जाएगा। और ये पुल बन जाने के बाद जो आए दिन भीड़ की समस्या रहती है और ये जाम जो होता है, आप जानते हैं कि यहाँ से दार्जिलिंग तक का और पूर्वांचल सीमांचल सबको जोड़ने का काम करेगा।
पूर्वांचल सीमांचल।
bhagalpur जिले में विगत कई दिनों से जाम की समस्या से लोगों को काफी परेशानी होती थी। इस समस्या को देखते हुए जिलाधिकारी डॉक्टर नवल किशोर चौधरी ने औद्योगिक थाना क्षेत्र में एक तत्कालिक बस अड्डे का उद्घाटन किया। इस बस अड्डे से गंगा पार जाने वाले यात्रियों तथा सबौर की ओर जाने वाले यात्रियों को काफी सुविधा होगी। वहीं जिलाधिकारी ने कहा कि बहुत जल्द बाहर जाने वाली बड़ी बसों के लिए भी विचार किया जाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि हम और हमारे सभी पदाधिकारी आप तमाम जनता जनार्दन से सहयोग की कामना करते हैं। हम सदैव जनता के साथ हैं। अब जाम से bhagalpur वासियों को काफी राहत महसूस होगी। मौके पर जिलाधिकारी के साथ सदर अनुमंडल पदाधिकारी धनंजय कुमार, सिटी डीएसपी अजय कुमार चौधरी, नगर आयुक्त डीएसपी, नगर आयुक्त ट्रैफिक डीएसपी आशीष रंजन सिंह, औद्योगिक थाना अध्यक्ष सहित कई पदाधिकारी मौजूद थे।
समस्त bhagalpur वासियों को शुभकामनाएं और बधाई दूंगा कि पूरे शहर में जाम की समस्या थी और मैंने जितने भी लोगों से मिला सभी लोगों ने कहा सर जाम से हम लोग तबाह हैं। उसी में जब उपाय ढूंढा गया कि जाम होता क्यों है, तो पता चला कि कई बस जो है शहर में प्रवेश करते हैं पीक टाइम में, और छोटे वाहन भी रहते हैं और ऑटो रिक्शा है और कई लोग साइकिल से भी हैं, मोटरसाइकिल से भी हैं। हम लोगों ने निर्णय लिया कि जो बड़ी बसें हैं उन बसों का पड़ाव सुबह 10 बजे से लेकर रात के 6 बजे, सुबह 6 बजे से लेकर रात के 10 बजे तक वो पड़ाव इसी औद्योगिक थाना क्षेत्र के पास रहेगा। और उसके बाद रात में 10 बजे से सुबह के 6 बजे तक हम लोग शहर में गाड़ी को अलाउ करेंगे ताकि आम लोगों को कोई असुविधा नहीं हो। इसके अतिरिक्त भी हम लोग एक वाहन पड़ाव स्थल बनाने जा रहे हैं जो बहुत जल्द 4 से 5 दिनों में तैयार हो जाएगा। जो बड़ी बड़ी बसें जो बाहर की जाती हैं और दूर जाती हैं, उन बसों के लिए भी हम लोग एक और वाहन पड़ाव स्थल बनाएंगे ताकि आम लोगों को काफ़ी सुविधा हो। मैं bhagalpur के समस्त नागरिकों से अनुरोध करता हूं कि मैं आपके साथ हूं, आप हमें सहयोग करें, हम आपके लिए तत्पर हैं और हमारे सारे अधिकारी आप इस जिला के लिए काम कर रहे हैं और पूरी तन्मयता से काम कर रहे हैं, आप सहयोग करें।
चौक चौराहों पर गाड़ियों का रुकाव नहीं।
चौक चौराहों पे आप देख रहे होंगे कि इधर जाम की समस्या में आपको एहसास हुआ होगा कि कम हुआ है। हमने लाइटिंग है और नगर आयुक्त महोदय ने काफ़ी अच्छा कई जो छोटी छोटी चीज़ें थी हम लोगों ने डिस्कस करके उसको ठीक कराया है। पूरे नगर प्रशासन और सिटी एसपी को, ट्रैफिक एसपी को, ट्रैफिक डीएसपी को, साथ ही हमारे एसडीओ सदर ने काफ़ी मेहनत किया और इन सभी के सहयोग से बेहतर काम हुआ है और हम लोग और अच्छा करने जा रहे हैं। आप सहयोग करें,
सर, हवाई अड्डा को लेकर प्रक्रिया चल रही थी, जमीन चिन्हित को लेकर बात की गई।
बहुत जल्द आपको खबर मिलेगी। हम लोग अपना कार्य जारी रखेंगे।
रिक्शा में बस स्टैंड।
बाईपास के पास हम लोग बस पड़ाव स्थल बना रहे हैं। नगर आयुक्त को हमने निर्देश दिया है, साथ ही सिटी एसपी साहब हैं और हमारे सदर एसडीओ हैं, इन लोगों की टीम काम कर रही है और 5 दिनों के अंदर में वो भी आपको बस पड़ाव स्थल तैयार होकर के मिलेगा ताकि आम लोगों को बड़ी राहत मिले।
बच्चा जब जन्म लेता है तो कई बार बच्चा तुरंत नहीं रोता है, रोने में देर हो जाता है। ऐसे में बच्चा क्षतिग्रस्त हो जाता है और उसके बचने की संभावना कम हो जाती है, और यदि बचा तो भविष्य में उसमें विकलांगता की समस्या आती है, जिसे सीपी कहते हैं, जिसका कोई माकूल इलाज नहीं है और ज़िंदगी भर बच्चा विकलांगता से जूझ सकता है। ऐसे में पूरे संसार में कूलिंग थेरेपी का सहारा लिया जाता है। जन्म से ठीक 6 घंटा के अंदर यदि उसको कूलिंग थेरेपी दिया जाए तो उससे उसका सीपी की समस्या कम होती है और बचने की भी संभावना बढ़ती है। पहली बार बिहार झारखंड में आपके शहर के स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में यह मशीन उपलब्ध है। कभी भी ऐसी बात हो कि बच्चा रोने में विलंब हो गया तो आप स्नेह नवजात शिशु बाल सेवा केंद्र में जरूर संपर्क करें।
bhagalpur शहर के 3 वार्ड 9, 10 और 11 को आपस में जोड़ने वाली सड़क ठाकुरवाड़ी व रेशम संस्थान से साहेबगंज में रोड सहित नल का निर्माण कार्य होगा। इसका शिलान्यास मेयर डॉक्टर वसुंधरा लाल व नगर आयुक्त नितिन कुमार सिंह ने किया। यह सड़क 1 करोड़ 98 लाख की लागत से बन रही है। ठेकेदार को 3 माह में सड़क व नाला बनाकर तैयार करना है। इस दौरान उप नगर आयुक्त राजेश कुमार पासवान, वार्ड संख्या 11 की पार्षद सविता देवी, कार्यालय अधीक्षक मोहम्मद रेहान, एजेंसी संचालक अंकुर झा व अन्य मौजूद थे। मौके पर मेयर व नगर आयुक्त ने जनसंवाद भी किया व लोगों से समस्याएं भी पूछी।
आज हमने 9, 10, 11 3 रोड मिलता है। ये बड़ी योजना है, लगभग 2 करोड़ की योजना है, उसका हमने शिलान्यास किया है। और ये हमारे समय का, जब से मैं यहाँ निगम में आई हूँ एज ए मेयर, ये मेरी पहली बड़ी योजना है।
इसके बाद लगातार हमारे शहर को बड़ी बड़ी योजना मिलती रहेगी, एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा और चौथा। तो हमने बहुत मेहनत करके ये सारी योजनाओं को धरातल पर उतारा है और अब हमारे शहरवासियों को कोई चिंता करने की जरूरत नहीं है। उनको जितनी भी योजनाएं बिहार सरकार की, उसका लाभ बहुत जल्द मिलने वाला है।
bhagalpur में वसंत पंचमी को लेकर शहर के कई जगहों पर मां सरस्वती की प्रतिमा स्थापित की गई थी, जिसका विसर्जन किया जा रहा है। श्रद्धालु मां शारदे को नम आंखों से विदाई दे रहे हैं। गाजे बाजे के साथ मां सरस्वती की विसर्जन शोभा यात्रा निकाली जा रही है। विसर्जन को लेकर शहर के सभी चौक चौराहों पर पुलिस जवान को तैनात किया गया है। जिले के SM college घाट, मुसहरी घाट सहित कई विसर्जन घाट पर प्रतिमा का विसर्जन किया जा रहा है। बिहार में चलने वाले truck, car, jeep, taxi, auto, e rickshaw, दोपहिया वाहन, बस और सभी तरह के वाहन चालकों का 16-17 फरवरी को 2 दिवसीय हड़ताल एवं चक्का जाम किया गया है। वहीं इसका छिटपुट असर bhagalpur शहर में भी देखा गया। देशव्यापी हड़ताल एवं ग्रामीण भारत बंद के आह्वान पर मजदूर किसान संगठनों के द्वारा bhagalpur स्टेशन चौक से जुलूस प्रदर्शन निकाला गया, जो मुख्य बाजार खलीफाबाग चौक, घंटाघर चौक, बड़ी पोस्ट ऑफिस, कचहरी चौक के रास्ते कलेक्टेरिएट पहुंचकर सभा में तब्दील हुई। वहीं इसको लेकर bhagalpur में प्रदर्शन कर रहे प्रदर्शनकारियों ने कहा कि हिट एंड रन कानून वापस लेने को लेकर यह प्रदर्शन किया जा रहा है।
हमारा हड़ताल है देशव्यापी, इसमें किसान संगठन और ट्रेड यूनियन संगठन संयुक्त रूप से है, उसके बारे में आपको हमारे साथी ने बताया। लेकिन आज यह सरकार पूरी तरह से अपने मशीनरी का इस्तेमाल तमाम जो आवाज़ है, जो उठाने वाले लोग हैं, उसके दबाने के लिए वो काम कर रहा है। अभिव्यक्ति की जो आज़ादी है उसको कुचलना जा रहा है पूरी तरह से। जो अच्छे अच्छे पत्रकार हैं और जो सच बात लिखते हैं, संपादक हैं, उनके ऊपर भी देशद्रोह का मुकदमा चलाया जा रहा है। आज वो जेल में बंद है। तो आज यह स्थिति है कि पूरी तरह से जो तानाशाही प्रवृत्ति है वो पूरा लागू हो रहा है और एक तरह से अघोषित इमरजेंसी के तरह आज यह सरकार जो है काम कर रही है।
bhagalpur की कहलगांव के एनटीपीसी पंप हाउस के आमापुर के 55 वर्षीय कर्मी सत्यनारायण मंडल का काम करने के दौरान हीटर तापने के वक्त चक्कर आया और वह सीधे माथे के बल जमीन पर गिर पड़े और बेहोश हो गए। उसके बाद उसकी तबीयत बिगड़ने लगी। आनन फानन में उसे एनटीपीसी कहलगांव के अस्पताल ले जाया गया, जहां चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं मृतक के पुत्र ने बताया कि हम लोगों को यह जानकारी घटना के तकरीबन 1 घंटे बाद चली। जब हम लोग अस्पताल गए तो वहां मेरे पिताजी की मौत हो चुकी थी। अब देखने वाली बात यह होगी कि एनटीपीसी कहलगांव के विभाग के लोग इस पर क्या संज्ञान लेते हैं और इस कर्मी को एनटीपीसी विभाग की ओर से क्या सहायता मिल पाती है।
bhagalpur में बीएसएनएल कर्मी अपनी मांगों को लेकर एकजुट दिखे। उन्होंने कहा कि हम लोग अपनी थर्ड बीआरसी मांग को लेकर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पोस्ट कार्ड भी भेजे थे, जिसमें साफ तौर पर हम लोग अपनी समस्याओं से उनको अवगत कराए थे। साथ ही अपनी मांगों को लेकर आज bhagalpur के बीएसएनएल कार्यालय के सामने जोरदार प्रदर्शन कर रहे हैं। बीएसएनएल कर्मियों ने कहा कि हम लोगों को हमारी वेतन का कुछ भाग 2017 से अभी तक नहीं मिल पाया है। जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं होती तब तक यह प्रदर्शन जारी रहेगा। एसकेपी विद्या विहार मंदरोजा bhagalpur की प्रांगण में विद्यार्थियों के द्वारा विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन किया गया, जिसमें बच्चों ने एक से बढ़कर एक प्रदर्शनी तैयार की। इस विज्ञान प्रदर्शनी में बच्चों ने अपने मॉडल को विस्तार से लोगों को समझाने का भी काम किया। वहीं विद्यालय के प्राचार्य युवा विज्ञान शिक्षक ने कहा कि इस कार्यक्रम को करने का मुख्य उद्देश्य है बच्चों में विज्ञान के प्रति रुचि बढ़े और विज्ञान के बारे में खेल खेल में वो कई बिंदुओं को विस्तार से जाने।
हाँ सर, आज हमारे विद्यालय एसकेपी विद्या विहार bhagalpur मंदरोजा में विज्ञान प्रदर्शनी का आयोजन, भव्य आयोजन हुआ है और इसमें हमारे शिक्षक शिक्षिकाओं और हमारे होनहार बच्चों का बहुत बड़ा योगदान है। उन्होंने आज बहुत सारी चीज़ें बनाई हैं जो अभी रेलेवेंट है आज के दुनिया से। जैसे हमारे चंद्रयान 3 का लॉन्चिंग का उन्होंने पूरा कवर किया है, शुरू से 1974 से लेकर 224 तक जो जो भी चंद्रयान के थ्रू जो जो भी खोज हुआ है या जो जो भी सैटेलाइट्स लॉन्च हुए हैं उनके बारे में स्क्रीन पर, स्लाइड पर बृहत रूप से बताया गया है।